सुप्रिम कोट में एक अजीबो गरीब मामला सामने आया है और वो ये कि एक सरकारी करमचारी पर एक नाबालिक लड़की के साथ रेब का आरोप था आप कहेंगे इसमें अजीबो गरीब वाली क्या बात है तो बात ये है कि सुनवाई के दौरान रेब के आरोपी से ये पूछा गया किया तुम रेब पीडिता से शादी करोगे नमस्कार आप देखने दीकंटाप आपके साथ में अलीशा दरसल कुछ साल पहले एक सरकारी करमचारी ने एक नाबालिक लड़की के साथ रेब किया था ये मामला सुप्रीम कोट में चल रहा है हैरानी की बात तब हुई जब सुनवाई के समय सुप्रीम कोट ने आरोपित से ये कह डाला कि जब तुम उस रेब पीडिता से शादी करोगे तब ही तुमें जमानत मिल पाएगी वरना जेल जाना पड़ेगा बता दे कि देश की सबसे बड़ी अदालत में मोहित सुभाष चवन की बेल याचिका पर विचार किया गया मोहित एक महराष्ट्रो स्टेट इलेक्ट्रिक प्रोडक्शन कंपनी में एक इलेक्ट्रीशन का काम करते हैं उन्होंने कुछ साल पहले एक नबालिक लड़की का रेप किया था जिसके चलते मोहित के उपर पॉसको एक्ट के साथ साथ कई गमभीर धाराई भी लगाई गई थी जानकारी के मताबिक जब सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई चल रही थी उसी दोरान चीफ जस्टिस S.A. बोबडे ने याचका करता के वकील से बड़ी अजीब गरीब सी बात कह डाली उन्होंने आरोपित से कहा कि अगर तुम शादी करना चाहते हो तो हम तुम्हारी मदद कर सकते हैं अगर नहीं करोगे तो तुम्हारी नौकरी भी जाएगी और तुम्हें जेल भी जाना पड़ेगा क्यूंकि तुमने लड़की को लुभाया है और उसका रेप किया है बताते हैं जब आरोपित ने रेप किया था तब लड़की नाबालिक थी रेप के बाद जब लड़की थाने अपनी शिकायद दर्च करवाने गई तो आरोपित की माने लड़की के सामने अपने बेटे से शादी करने का प्रस्ताव रखा था पर उस समय लड़की ने उस प्रस्ताव को मानने से इंकार कर दिया लेकिन बाद में फिर से ये सहमती बनी कि लड़की और लड़की की शादी करवा दी जाएगी जब लड़की 18 साल की हो जाएगी तब दोनों में शादी करवा देंगे हाला कि लड़की की उम्र 18 साल हो चुकी है पर अब आरोपित ने उससे शादी करने के लिए साफ इंकार कर इसके बाद पीडिता ने केस दर्च करवाया चीफ जस्टिस ने आरोपित को दूसरा मौका देते हुए पूछा क्या तुम उससे शादी करोगे आरोपित के वकील ने समय मांगा है कि हम सोच समझ के विचार करके आपको जवाब देंगे आपको बता दे कि आरोपित पहले से ह लिए शादी शुदा है यह जानकारी आरोपित के वकील ने कोट में बाद में दी थी बताया कि पहले आरोपित और उसके घर वालों ने पीड़िता के तो भाई तापसी पन्नू ने भी इस बार सुप्रीम कोड की आलोशना की है जिसकी वजह से वो चर्चा का विश्य बनी हुई है उन्होंने एक जच की टिपडी को घडिया बताया है अभिनेत्री ने जच की टिपडी की आलोशना करते हुए अपने अधिकारिक टुजर हो रहा है अभिनेत्री ने फैंस और कई सोचल मीडिया यूजर्स उनके ट्विट पर अपनी प्रतिक्रिया दे रहे हैं ऐसे खबरों के लिए देखते रहें दिकन्टाप हमाई चैनल दिकन्टाप को फेस्बुक पेज यूट्यूब चैनल पर लाइक करें सब्सक्राइब क करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें